बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। How are you all? Hopefully you all are fine and doing very well. अच्छा बच्चों, आज हम उर्दू की बुक में पेज नंबर 14 का काम करेंगे, ठीक है। पेज नंबर 14 आपने ओपन करना है उर्दू बुक का, ठीक है। और उर्दू की वर्क बुक है, सही है। इसका कौन सा पेज करना है? पेज नंबर 14, ठीक है। So let's open the page number 14, ठीक है। Before we start our work, first we recite a दुआ। सब मेरे साथ दुआ पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म में इजाफे की दुआ। रब्बी ज़िदनी इल्मा। ए हमारे रब, हमारे इल्म में इजाफा अता फरमा। अच्छा बच्चों, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? सबसे पहले अपना काम बिस्मिल्लाह से शुरू करें और अल्हम्दुलिल्लाह पर ख़त्म करें, ठीक है। तो हमने बिस्मिल्लाह पढ़ ली है, तो हम अपना काम शुरू करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे डेट मेंशन करेंगे। Which date is today? आज डेट क्या है? 20 जुलाई, ठीक है। तो मैं इस 20 को कैसे लिखेंगी? 20, 20 जुलाई, जुलाई 7 और 2020, ठीक है। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, जो ये 20 है, 20 पे आपने कलर कर देना है, सही है। मिस्टेक कर रही हैं। और आज डे है मंडे, और मंडे को उर्दू में क्या कहते हैं? पीर। तो आप इसमें भी कलर करोगे, ठीक है। और हमने इसमें क्या करना है? <coughs> शनाख्त करें और लिखें, ठीक है। यानी हमने इन हुरूफ को पढ़ना है और उसके बाद लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले बताइए कौन सा हुर्फ है ये? फे। फे कौन सा हुर्फ है ये? फे। फे से फुटबॉल। फुटबॉल से आप खेलते हो फुटबॉल। फुटबॉल किसकी दोस्त है? फे की। फे से फुटबॉल। फे से फुटबॉल। कौन सा हुर्फ है ये? काफ। कौन सा हुर्फ है ये? काफ। काफ से कलम। काफ से कलम, ठीक है। ये कौन सा हुर्फ है? काफ। काफ से कौवा। काफ से कौवा। कौवा तो आपने देखा है ना, ये परिंदा है और किसका दोस्त है? काफ का। काफ से कौवा, ठीक है। और ये कौन सा हुर्फ है? गाफ। गाफ से गुड़िया। गाफ से गुड़िया, ठीक है। तो हम यहाँ लिखना शुरू करेंगे। कैसे स्टार्ट करेंगे? यहाँ से पेंसिल होल्ड करेंगे और यहाँ से फे को बनाएंगे, ठीक है ना। घूम कर बैठ जाओ, थोड़ा सा ऊपर जाओ, उसके ऊपर एक नुक्ता लगाओ। कौन सा हुर्फ बना? फे। फिर से देखें, मैं यहाँ से बना रही हूँ। घूम कर बैठ जाओ, थोड़ा सा ऊपर जाओ, उसके ऊपर नुक्ता लगाओ। कौन सा हुर्फ बना? फे। अच्छा, मिस ने ऐसे भी बनाया और फिर एक, एक और तरीका भी मिस ने आपको बताया था कि ऐसे पहले बे बना दें, ठीक है, यूं बे बन गया और उसको यहाँ से यूं घुमा के यूं लाइन पे रोक देंगे, ठीक है। कौन सा हुर्फ बनेगा? फे, ठीक है। कौन सा हुर्फ है ये? फे, ठीक है। फिर से देखिए मैं कैसे बना रही हूँ। ऐसे एक बे बनाया, यूं बे, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर गए और यहाँ पे पेंसिल रखेंगे, उसको यूं घुमाएंगे और लाइन पे लाके स्टॉप कर देंगे। कौन सा हुर्फ बना? फे। फे के ऊपर एक नुक्ता, फे के ऊपर एक नुक्ता। फे का दोस्त और कौन है? फे से फौजी, फे से फाख्ता, ठीक है। फे के बाद हम कौन से हुर्फ पे आ रहे हैं? काफ। कौन सा हुर्फ है ये? काफ। काफ कैसे बनाते हैं? घूम कर एक प्याला बनाओ, उसके बाद ऊपर चले जाओ, उसके ऊपर दो नुक्ते लगाओ, एक दो। कितने नुक्ते? दो नुक्ते। फिर से देखें, घूम कर एक प्याला बनाओ, उसके बाद ऊपर चले जाओ, उसके ऊपर दो नुक्ते लगाओ। कौन सा हुर्फ बना? काफ। कौन सा हुर्फ बना? काफ। काफ से कलम, काफ से कैंची, ठीक है। फिर से बनाएंगे मिस। अब मिस एक और तरीके से बनाएंगे, उससे भी अगर आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं। उसमें क्या होता है, एक ऐसे प्याला बना देंगे, घूम कर थोड़ा सा ऊपर आओ और यहाँ रख के इसको ऐसे घुमा के लाइन पे स्टॉप कर देंगे और उसके ऊपर दो नुक्ते लगा देंगे। कौन सा हुर्फ बना? काफ। फिर से देखें, एक प्याला बनाया, ठीक है, और उसको यहाँ से घूम कर बंद कर दिया, उसके ऊपर दो नुक्ते लगा दिए। कौन सा हुर्फ बना? काफ। काफ के बाद कौन सा हुर्फ है? काफ। काफ से कौवा। काफ कैसे बनेगा? ये तो बहुत आसान है। नीचे आओ, बैठ जाओ, थोड़ा ऊपर जाओ, उसके ऊपर एक डंडी लगाओ। काफ के ऊपर एक डंडी, ठीक है। फिर से देखें, नीचे आओ, बैठ जाओ, थोड़ा सा ऊपर जाओ, उसके ऊपर एक डंडी लगाओ। कौन सा हुर्फ बना? काफ। फिर से देखें, नीचे आओ, बैठ जाओ, थोड़ा ऊपर जाओ, उसके ऊपर एक डंडी लगाओ। कौन सा हुर्फ है ये? काफ। ये तो बहुत आसान है, ये तो आप आराम से बना लेंगे, ठीक है। काफ के बाद कौन सा हुर्फ है? गाफ। गाफ से गुड़िया। गुड़िया से आप खेलते हो ना, गुड़िया किसकी दोस्त है? गाफ की। और गाफ से और क्या आता है? गाफ से गधा।
और गाफ से क्या आता है? गाफ से घोड़ा। देखिए कैसे बनेगा गाफ। नीचे आओ, बैठ जाओ, थोड़ा ऊपर जाओ, उसके ऊपर दो डंडियां लगाओ। गाफ के ऊपर कितनी डंडियां होती हैं? दो, एक, दो। ठीक है, फिर से देखो, नीचे आओ, बैठ जाओ, थोड़ा सा ऊपर जाओ, उसके ऊपर दो डंडियां लगाओ। कौन सा हुर्फ बना? गाफ। फिर से देखें, नीचे आओ, बैठ जाओ, थोड़ा सा ऊपर जाओ, उसके ऊपर दो डंडियां लगाओ। कौन सा हुर्फ बना? गाफ। ठीक है, तो काफ और गाफ तो बहुत आसान है, जैसे काफ बनता है वैसे गाफ बनता है, लेकिन गाफ के ऊपर क्या होता है? दो डंडियां होती हैं और काफ के ऊपर एक डंडी होती है। तो आपने ये काम अपना मम्मा के साथ आज कंप्लीट करना है। उसके अलावा आपने इसकी रीडिंग करनी है कायदे में, ठीक है। जैसे फे के फे, काफ, काफ, काफ और गाफ, इनके पेजेस की आप उर्दू कायदे में निकाल के इनकी रीडिंग भी करेंगे और ये कंप्लीट भी करेंगे और राइटिंग प्रैक्टिस भी करेंगे इसकी, ठीक है। अगर आपको नहीं भी लिखना आ रहा, आप एक रफ कॉपी में लिखने की कोशिश करेंगे तो आपको आ जाएगा लिखना, ठीक है। बहुत आसान है। तो अपना मम्मा के साथ आपने काम कंप्लीट करना है। हम फिर न्यू क्लास में मिलेंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।